आप देख रहे हैं Alpha Defense, Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Advanced Medium Combat Aircraft के बारे में इस Aircraft को बनाने वाले Institution यानि कि Aeronautical Development Agency की तरफ से इस Aircraft को लेकर Aerolastic Optimization शुरू कर दिया गया है यानि कि Officially अब ये कहा जा सकता है कि AMCA Design का Phase 2 शुरू हो गया है इस Phase के दौरान बहुत सारी Analysis इस Aircraft के Design के उपर की जाएंगी और इन में से जादा तर Analysis इस Aircraft के Construction में यूज होने वाले Material के उपर की जाएगी इन Analysis के दौरान ये पर्खा जाएगा कि इस Aircraft के Design में जो Material यूज किया जाएगा वो इस Aircraft के पूरे Flight Envelope के दौरान किस तरीके की Aerolastic Properties डिस्प्ले करता है AMCA के केस में ये Phase बहुत जादा Important हो जाता है क्योंकि AMCA एक 5th Generation Stealth Fighter होगा और इसी वज़े से इसमें यूज होने वाले Material ना ही केवल अच्छी Aerolastic Properties डिस्प्ले करेंगे बलकि बहुत ही कम radar signature offer करेंगे और इसी वज़े से ये Phase बहुत जादा crucial हो जाता है Publicly Available Information के हिसाब से इस Phase के दौरान ये more or less clear हो जाएगा कि इसमें जाने वाले सभी system किन material से बनाए जाएगे जिसके बाद parts का fabrication शुरू किया जा सकेगा माना जा रहा है कि इस Phase को आने वाले 4-6 महिने के अंदर complete कर लिया जाएगा और इस Phase के दौरान कुछ और high speed wind tunnel testing models बनाए जाएगे और इन models के उपर divergence, gust, flutter और buffett जैसे अलग-अलग तरीके के vibrations को test किया जाएगा और उसके overall impact को अलग-अलग प्रकार के material के साथ में test किया जाएगा जिससे ये पता चलेगा कि कौन सा material एरक्राफ के किस हिस्से के लिए सबसे सही रहेगा और जैसा कि हम लोग पहले भी बदा चुके हैं कि इस एरक्राफ में जाने वाले सभी materials के साथ में एक और variable add हो जाता है और वो है इनकी radar reflecting property और इस चीज को देखते हुए ये choice बहुत जादा complex हो जाती है और इसी वज़े से कई जगाओं पर trade-off ढूडे जाएंगे जिसका effect इस aircraft की overall flight envelope के उपर बढ़ेगा आम तोर पर 5th generation fighter jet के साथ में ये problems आती ही आती है और इसी वज़े से ये phase बहुत जादा crucial है हाला कि इंडिया की तरफ से LCA Tejas के दोरान इस तरीके की studies already की गई होंगी लेकिन उस समय की choices एमका की comparison में बहतर होंगी क्योंकि वहाँ पर stealth fighter jet को ध्यान में रखकर चीज़ें नहीं decide करनी थी वैसे अगर overall timeline की बात की जाए तो advanced medium combat aircraft साल 2025 में roll out किया जाएगा और साल 2026 में इस aircraft की पहली flight होगी इसके अलावा इस aircraft का एक और version बनाया जाएगा जो इस aircraft को almost 6 generation capabilities प्रदान करेगा ये aircraft कहलाएगा Amca Mark 2 जहां AMCA Mark 1 साल 2026 में अपनी पहली उडान भरेगा वहीं पर AMCA Mark 2 साल 2030 के आसपास अपनी पहली उडान भरेगा और ये fighter jet भारत में ही बने हुए jet engine का प्रियोग करेगा वैसे Aeronautical Development Agency की तरफ से इस aircraft design के second phase के दौरान private sector companies को engage किया जा रहा है और इस पूरे phase के दौरान ये private sector companies आठ milestones के उपर काम करेंगी ये सारे के सारे milestone डिलेवर होने के बाद में इस aircraft design का तीसरा phase शुरू किया जाएगा हलाकि ये पूरी के पूरी analysis ये private sector company ADA की facility में जाकर करेगी और इस analysis phase के दौरान इस private sector company को ADA के साथ-साथ IIT कानपुर और NAL का भी पूरा का पूरा support मिलेगा वैसे इस aircraft के design में जो approach यूज की जा रही है वो काफी शांदार है ADA की तरफ से जो already experience resources है उनको subject matter expert के तौर पर यूज किया जा रहा है और वहीं पर ये जो दूसरे काम है वो इन private sector companies से इन subject matter experts के guidance के अंडर कराया जा रहा है और इस approach के कारण ना ही केवल इस development process की timeline बेहतर हो रही है बलकि overall pricing भी कम होती जा रही है इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही वीडियो को अंतर तक देखने के लिए धन्यवाद देखते रहे है Alpha Defense जैहिन और देखते हैं केनी जाओ आजियो को सुझते हैं